नमस्कार आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं हूं अदिति। आइए एक नज़र डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कांग्रेस नेता राहुल और प्रियंका पहुंचे लखीमपुर। पंजाब सरकार पीड़ित परिवारों को देगी 50 लाख रुपए। पंजाब यूनिवर्सिटी के वीसी पर भाजपा आरएसएस का एजेंडा चलाने का आरोप। uttrakhand में विकास के नाम पर 16 घरों पर चला दिया बुलडोजर। ग्रामीणों का कहना है नहीं चाहिए ऐसा विकास। और आखिर में corona update, देश में 24 घंटों में 18,000 से ज़्यादा नए मामले, 278 मरीजों की मौत। सबसे पहले बात करते हैं लखीमपुर की। 3 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में हुए किसान की हत्या में कथित आरोपी ashish mishra, जो गृह राज्य मंत्री ajay mishra के बेटे हैं, उनकी अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है। परिजनों के साथ साथ विपक्षी दल और किसान संगठन लगातार bjp से सवाल कर रहे हैं और आरोप लगा रहे हैं कि bjp आरोपियों को बचा रही है। इस बीच आज 6 अक्टूबर को विपक्षी पार्टी कांग्रेस के नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को लखीमपुर जाकर पीड़ित परिवारों से मिलने की इजाज़त दी गई। इससे पहले सोमवार से ही प्रियंका गांधी को हिरासत में लेकर सीतापुर के एक गेस्ट हाउस में रखा गया था। आज लखनऊ में राहुल गांधी के साथ पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी भी पहुंचे और उन्होंने ऐलान किया कि पंजाब सरकार मृत किसानों के परिवारों को 50-50 लाख रुपए की मदद देगी। आज गृह राज्य मंत्री ajay mishra ने दिल्ली में गृह मंत्री amit shah से मुलाकात भी की। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर bjp पर आरोप लगाया कि सरकार अपराधियों को बचा रही है। हमने कल आपको घटना का एक वायरल वीडियो दिखाया था जिसमें थार गाड़ी ने बेरहमी से किसानों को कुचल दिया था। अब तक इस मामले के और भी वीडियो सामने आ गए हैं जिनमें इस बात की बार-बार तस्दीक की जा रही है कि उस दिन ajay mishra का बेटा ashish mishra घटना की जगह पर मौजूद था। हालांकि अभी इन वीडियो की आधिकारिक पुष्टि बाकी है, लेकिन इतने सबूत सोशल मीडिया पर जारी होने के बावजूद मंत्री के बेटे की गिरफ्तारी न होने की वजह से परिजनों और किसानों में शासन प्रशासन के प्रति गुस्सा और इलाके में तनाव बढ़ता जा रहा है। न्यूज़क्लिक आपको इस मामले की अपडेट देता रहेगा। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं पंजाब की। चंडीगढ़ पुलिस ने 1 अक्टूबर को पंजाब यूनिवर्सिटी के वीसी से मारपीट के आरोप में 4 छात्रों पर मामला दर्ज किया है। यह मामला एक महीने पहले का है, जब यूनिवर्सिटी वीसी राजकुमार 1 सितंबर को हो रहे सीनेट चुनाव के दौर पर थे। सीनेट चुनाव से पहले यूनिवर्सिटी छात्र लगभग एक महीने से विभिन्न कारणों से अनिश्चितकालीन विरोध प्रदर्शन पर थे। न्यूज़क्लिक ने विश्वविद्यालय का दौरा किया और छात्रों से बात की। देखिए यह ग्राउंड रिपोर्ट।
हमें पता चलता है कि जो फैकल्टी की इलेक्शंस हो रही हैं सेनेट की, यहाँ पे लॉ ऑडिटोरियम में हो रही थी, तो वाइस चांसलर वहाँ पे वोटिंग डालने आ रहे हैं। तो हमारा गुस्सा ये था कि जब 20 दिन हमें हो गए हैं बैठे हुए दिन रात, उनके ऑफिस के बाहर बैठे हैं, उनके घर को मार्चेस कर चुके हैं, और उसके बाद भी एक बार भी वाइस चांसलर ने आके मतलब पूछा तक नहीं, पूछना छोड़ो, इंडोर मीटिंग्स में भी कभी नहीं आई है। तो आज वोटिंग डालना इतना ज़रूरी हो गया कि वहाँ पे हमें पता पहुँच रहे हैं, तो हम 10-15 स्टूडेंट्स वहाँ पे पहुँचे। हमने वाइस चांसलर जैसे ही आए, गाड़ी से उतरे, हमने उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू की।
जब पंजाब यूनिवर्सिटी में फ़ीस हाइक हुआ 500 परसेंट से लेके 1100 परसेंट तक फ़ीस हाइक बढ़ा, वो गवर्नमेंट की पॉलिसी है फ़ीस बढ़ाओ, लेकिन स्टूडेंट प्रेशर की वजह से जो टीचर्स और और लोग इलेक्टेड हैं, नॉमिनेटेड हैं, उन्होंने उस एजेंडा का बाद में विरोध किया और वो फ़ीस हाइक जो है वो वापस हुआ। पंजाब यूनिवर्सिटी में girls boys hostel twenty four hours खुले थे, गर्ल्स हॉस्टल नहीं खुले थे, वो रात को बंद हो जाते थे। तो उसके खिलाफ जो स्ट्रगल चला वो भी फिर सेनेट में जाके मेजोरिटी सेनेट मेंबर्स ने पास किया, जबकि वाइस चांसलर जो आरएसएस से हैं वो इसके सख्त खिलाफ थे कि लड़कियां जो हॉस्टल से नहीं निकलनी चाहिए रात को, तो वो अपना bjp का एजेंडा पास नहीं कर पाए। इस तरह से बार बार जो है bjp या रूलिंग पार्टी अपना एजेंडा सेनेट के वजह वजह से पास नहीं कर पाती थी। और हर सरकार की ये पॉलिसी रही है कि एजुकेशन को और यूनिवर्सिटीज़ को सेंट्रलाइज करना, प्राइवेटाइज करना। और bjp आरएसएस की गवर्नमेंट की एक ख़ास बात है, ये साथ साथ सेफरनाइज करना चाहते हैं। जैसे पंजाब यूनिवर्सिटी में ये एक एक साल पहले ये एजेंडा लेके आए थे कि हम यहाँ पर एस्ट्रोलॉजी के, हम यहाँ पर इस तरह के एंशंट इंडियन जो नॉलेज है उसके कोर्सेज खोलना चाहते हैं। तो यहाँ पर सेनेटर्स ने उसका सख्त विरोध किया था कि पंजाब यूनिवर्सिटी साइंटिफिक टेम्परामेंट को प्रमोट करने के लिए बनी है, ये अंधविश्वास को प्रमोट नहीं करेगी। तो वीसी का वो एजेंडा पास नहीं हुआ था।
uttrakhand राज्य के चमोली जिले के हाट गांव में अलकनंदा नदी पर 444 मेगावाट की विष्णुगाड-पीपलकोटी नाम की एक विद्युत परियोजना का निर्माण कार्य चल रहा है। साल 2003 में प्रस्तावित इस परियोजना से प्रभावित सात गांव में से केवल हाट गांव को ही विस्थापित होने की जरूरत थी। प्रशासन ने प्रशासन के कहने पर गांव के कुछ लोगों ने पहले ही गांव को छोड़ दिया, लेकिन इसी गांव के कुछ परिवारों का कहना है कि यह उनके पुरखों की ज़मीन है, वह इसको खाली नहीं करना चाहते हैं। इसके लिए गांव वालों ने कई बार विरोध प्रदर्शन भी किया, लेकिन 22 सितंबर 2021 को पुलिस फोर्स और प्रशासन की उपस्थिति में जबरन गांव वालों के घरों को तोड़ दिया गया।
बिना पूर्व सूचना के घरों को तोड़ने पर गुस्साई गाँव वालों ने 4 अक्टूबर 2021 को टीएचडीसी के प्रशासनिक भवन के सामने धरना दिया। धरना दे रहे लोगों की मांग है कि 2009 में जो हाट गाँव के लोगों के साथ विस्थापन को लेकर समझौता हुआ था, उसको रद्द किया जाए। इस पूरे समझौते की एक स्वतंत्र कमेटी के द्वारा जाँच की जाए। जो लोग बेघर हो चुके हैं तुरंत उनके लिए रहने की व्यवस्था की जाए और इस परियोजना का नाम विष्णुगाड-पीपलकोटी विद्युत परियोजना से बदलकर विष्णुगाड हाट विद्युत परियोजना हो जाए, ताकि जो उनकी पहचान है उस गाँव से जुड़ी हुई वह लुप्त ना हो। धरना स्थल पर पहुँचे संयुक्त मजिस्ट्रेट और उप जिलाधिकारी अभिनव शाह ने लोगों को आश्वासन दिया कि 12-13 अक्टूबर को गाँव वालों की मुलाकात मुख्यमंत्री से कराई जाएगी, जिसके बाद लोगों ने धरना समाप्त कर दिया। अब आखिर में कोविड अपडेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 6 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 18,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा बीते दिन 278 मरीजों की मौत हो गई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 24,500 मरीजों को ठीक भी किया गया है और एक्टिव मामलों में लगभग 6,000 मामले कम हो गए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख पचास हज़ार लोगों की मौत भी हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ तीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक फीसदी से भी कम हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 90 करोड़ से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब 60 लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में ही दी गई है। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए NewsClick.